दोस्तों आपको कहाने सुनना कैसा लगता है अच्छा लगता है ना कहाने सुनना हम सब को बहुत अच्छा लगता है कि इन बच्चों कहाने सुनना कुछ जादा ही पसंद होता है बस कहाने उनके मतलब की हो उन्हें समझ में आजे और उन्हें उसमें मज़ा आए बच्चो आपको कहानिया कौन सुनाता है आपके दादा जी सुनाते हैं आपके नानी जी सुनाती हैं आपके मम्मी भी आपको कभी कभी कहाने सुनाती होंगी लेकिन आज मैं आपको एक कहाने सुनाने जा रही हूँ जो मुझे लगता है कि आपको अच्छी भी लगेगी और समझ में भी आएगी तो बच्चो सुननी ये कहानी? जी दी अच्छी लगती है आपको कहानी? जी दी आपको पता है ये कहानी कौन सी है? नहीं जी जी ये कहानी एक ऐसे बुड़ी यॉरत की है जिसके पास एक मुर्गी थी और मुर्गी क्या देती है आप जानते हो मुर्गी से हमें क्या मिलता है अंडे बिलकुल सही मुर्गी से हमें अंडे मिलते हैं लेकिन इस बुड़ी यॉरत की मुर्गी को स्पेशल थी कु भी बात है। Credence is cursed, लालच बुरीबला है। अब इसे story को हम English में पड़ेंगे। ठीक है, और इसकी meaning भी जानेंगे। यह आपके book, My English Reader और इस book के page number 77 पे है यह story, English में Listen to The Story इस story काप हम पड़ेंगे, और इसकी meaning जानेंगे, साती हम करेंगे इसके question and answers तो हम लोग शुरू करें? जी चले शुरू करते हैं Once there was an old woman. She had a wonderful hand. It laid a golden egg every day. So the woman became very rich. But she was not satisfied. She wanted more and more money. She said to herself one day, This hen has a golden stomach. If I cut her open, I shall get more gold than I am getting now. So she killed her hen and cut her open. But she found no gold inside her. Her hen was just like any other hen. पंडिया बच्चों हम लोग ने English में कानी? लेकिन अभी हमें इसकी meanings भी तो जाननी है. इसमें कई ऐसे words भी हैं, जिसका आर्थ आप शायद नहीं जानते होंगे. शायद जानते भी होंगे. लाइक हम देखें इसमें कौन से ऐसे words हमें जो लग रहे हैं कि आपको शायद उसमें कुछ दिक्कत होई होगी उसको समचने में. तो हम पहले उस words को देखें. लाइक सोना, सोने का गोल्डं में सुनहरा. एवरी डे में सहर रोज अर्रोज प्रति दिन, एवरी में प्रती हर डे में दिन, जानते हैं हम लोग? एवरी डे में प्रति दिन या हर रोज, हर दिन. और कौनसे ऐसे words हैं? रच मिल्च अमीर, अमीर सही बताया आपने है है? दनवान, दनी और satisfied means क्या होता है? संतुष्ट very good, संतुष्ट और stomach means? पेट stomach means पेट, belly, right? और कोई ऐसा वर्ड है? inside के क्या मतलब होता है बच्चो? अंदर अंदर, बीतर आपको कुछ इसमें जो difficult words थे वो तो आपको समझ में आगे होंगे लेकिन अभी हमें स्टोरी को explain भी करेंगे स्टोरी को हम हिंदी में भी देखेंगे कि इसका क्या अर्थ है तो हम लोग चले, देखे चले बढ़ते हैं once, once means क्या होता है? एक बार, ठीक है? once means एक बार there was an old woman एक बार यहाँ एक बूड़ी औरत थी right? she had a wonderful hen उसके पास एक अद्वत मुर्गी थी एक बहुती अर्लग किसम के खास किसम के मुर्गी थी it laid a golden egg every day यहाँ देखे, बच्चो इट शप्त का प्रियोग हुआ है जबकि इंसानों में क्या होता है? इंसानों में, human beings में उनके link के according उनके gender के according हम he या she का इस्तमाल करते हैं he हम यूज करते हैं किसी भी male, किसी भी pulling के लिए like, akash, ramesh उसके लिए अगर हम यूज करते हैं he is going to market वैसे अगर कोई female है, कोई is thrilling है तो हम she शप्त का इस्तमाल करते हैं जैसे, गीता के लिए, यसीता के लिए इन सब के लिए हम यूज करेंगे she is going to the market वह market जा रही है वह market जा रहा है लेकिन यहां पे एक मुर्गी के लिए यहां पे इस्तमाल किया गया है तो it laid a golden egg every day वह क्या करती थी? वह प्रती दिन एक सोने का अंडा देती थी So the woman became very rich तो क्या हुआ रोज एक सोने का अंडा देती थी मुर्गी तो वह जो औरत थी वह बहुत अमीर हो गई बहुत धनी हो गई But she was not satisfied उसकी बावजूद एक एक रोज रोज सोने का अंडा मिलता था उसको बहुत अमीर भी हो गई लेकिन वह खुश नहीं थी बसंतुष्ट नहीं थी उसे और चाहिए था देखें यहाँ पर She wanted more and more money उसे और और पैसे चाहिए थे बहुत पैसे चाहिए थे ठीक She said to herself one day उसने एक दिन अपने आप से कहा उसने एक दिन अपने आप ही में सोचा अपने आप से ही कह रही है This hen has a golden stomach इस मुर्गी का पैट शायद सोने का है उसको ऐसा लग रहा है वो अपने आप से कह रही है इस मुर्गी का पैट सोने का है If I cut her open I shall get more gold than I am getting now अगर मैं इसे काट दूँ अगर मैं इसका पैट खोल कर देखूं तो मुझे और सोना मिल सकता है मुझे और बहुत ज्यादा सोना मिल सकता है जो मुझे अभी ये रोजोज मिल ला है हार रोज एक-एक सोने का अड़ा मिलता है अगर मैं इसको काट के देखूं तो इसके सुनेहरे पेट में इसके जो पेट है औनकी व्हों सोने के लिए जलिए अमिर होने के लिए वग उसने अपनी मुर्गी को माँ दाला और क्या किया फिर भी तो पेट के उन्डे तह लगता थोMore फिर देख क्या होता है आगी वट यह क्याहां विड्य MA हर gust a stomach उसके पेट के अंदर हर यहां पर उसके पेट केले इस्तंवाल किया गिया गिया लेकिन उसके पेट में उसे कौछ नहीं मिला उसको कोई सोनया ने मिला, कोई सोनेकंडा नहीं मिला हर हैन उसकी मुर्गी तो सिंपल जैसे और बाकी मुर्गियां होती हैं उसी के तरह थी समझे, आप लोग समझे, अब तो आपको हमने इंग्लिश में बता दिया, हंदी में बता दिया लेकिन आपने ध्यान से सुना इसको, जानते हैं, अभी हम आपसे इसमें से questions पूचेंगे और आपको answers भी करने होंगे, है ना, तो अभी आपको इस कहानी का message भी एक्दम clear हो गया होगा, देखो इसके लालच में क्या किया, इसके इतनी अच्छी मुर्गी थी, जो गोल्डन आपको इसमें कुछ पूचना है जी दि, दि दि लेड का क्या मतलब, लेड का मतलब होता है, कहा है लेड, लेड में सोता है देना और लेकिन, गिफ का अपने जरे सुनाओ, ओगिफ, गिव में भी होता है देना, लेकिन यहां पर मूर्गी अंडा देती थी, अन्डा पाइ यह नहीं कह सकते हैं, यह हैं गेव नहीं कह सकते हैं, यह उसके लिए अंडा देने के लिए जो जही शब्द है वो लेड है, तो इत लेड आप गोल्डन एग एवरी डेग, मुर्गी हर रोज एक सोने का अंडा देती थी, ठीक है समझ में आ गया? जी दी, कोई और सा और कोई भी शब्द है या फिर कोई भी चीज़ आपको समझ में आई हो, नहीं दी दी, नहीं, चलिए देखते हैं, अब आप खोद पढ़िए इसको, फिर देखें आपको कितना समझ आ है, एक बार बहुत बूरी औरत थी, बहुत बहुत कहां है, बहुत क वैरी यह तो नहीं लिखा हुआ है, एक बूरी औरत थी, इसके पास एक अदबत मुर्गी थी, इट लेड अ गोल्डन एग एवरी डे, ये एक ये मुर्गी, ये नहीं, वो, वो मुर्गी सोने का अंडा एक हर रोस देती थी, वह हर रोस, एक सोने का अंडा देती थी, ठीक, चलो, सोदा, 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 स अमीर बन गई हाए वो गोडी और यो थी वॉरत बहुत अमीर होगे है आंगे बढ़िय वाट शी वॉस नॉट सस्टिफाइध रखिจะ सिफाइध इस सैक्थाइट कर दो हाउथ को नहीं ती भाट लेकिन भाट संटिपसर Jah नहीं थी, she was not happy, वो जो उसको एक सोने का अंडा रोज मिल ला था सिवस संतुष नहीं थी, वो खुश नहीं थी, ठीके, आगे बढ़िये, she, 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 wanted more and more money, उसको बहुत सारा पैसा चाहिए था, वो और पैसे चाहते थी, बहुत पैसे चाहते थी, ठीके, अब आप पढ़िये, she, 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 she said, said, said to herself one day, यह एक दिन अपने मन में सोची, ठीके, आप देखो, क्या सोची वो आप पढ़िये, ठीके, अब आप पढ़िये, यहां से आप पढ़िये, ठीस सैट्डु हरस्या वंडे उसने अपने अप्ट झीश रीकिन का क्या हम धिस हैं एक दिन का वन गे एक दिन कहा वह दिस हैं अ वह दिस हनहे बस लोगे चिशिश्टमकर lebih उस मुर्गी के पास एक सूने का पेठ आृ है इस मुर्गी के पास दिस है नहीं पे इस है और लिद्यट टोलो कोईट इस मुर्गी के पास है ना that outa tab uswoda súna यॉप यहां पे this इस मुर्गी के पास ़ुके ask ती उस मुर्गी के बात करे गहा या If I cut her open, अगर मैं उसको उसका पेट काट दू? हाँ अगर मैं इसको पेट चीर दू? I shall get more gold than I am getting now. तो मैं इस समय से ज्यादा पा जाओंगी. हाँ, इस समय जो मुझे जतना सोना मिल ला है, अभी मुझे जतना सोना मिल ला है, उससे ज्यादा सोना मुझे मिलेगा. थेखें है, मिल सकता है, मिल जाएगा, हाँ? चलो आगे बड़ो So she killed her hand and cut her open, तो उसने अपनी मुर्गी का पेट काट दिया और यह को माई डाला, और पेट काट दिया, पेट चीर दिया, चलो आगे बड़ो उसके पेट के अंदर से कोई सोना नहीं मिला, आगे बड़ी वो मुर्गी दूसरी मुर्गियों की तरह थी हर है, ऊसकी मुर्गी, जो इसकी मुर्गी ती, जो बूडी औरत की मुर्गी थी, बोट बागी जो मुर्गी उतीं, यूपरी दूसरी और मुर्गी उत्ती digestra थी, ठीके? तो अब तो मुझे लगता है कि आप लोग को ये स्टोड़ी अच्छे से समझ में आगी होगी जी डिए तुकि आप हमने इसे इंग्लिश में भी पड़ा मैंने से आप महम लोग इसको संजया साथ में संजया फिर आपने से खुद पड़ा और अब इसका आर्थ भी आप लोग ने बताया इसका मतलब आपको समझ में तौई गया जी लिए ना तब हम लोग बढ़ें इसक अ गोलडन एंग четर अबमिश्या ग्यूम पडिर दय।ANK इसको आपगर लोग वाद अव्लन आपच अर।uff इसको हम एक संस्टेंस में अर बोलें तौमैं कैसे बोलेंगे Why did the old woman kill her hand? औरत ने इस लेडी ने अपनी मर्गी को क्यो मार दाला? क्यो मार दाला? वसे लाला चाह गया था कि मुझे बहुत सारे पैसे चाहिए Good! एंग्लिश वता सकते हैं इसको? मताये The woman was very Very Greedy Greedy To want more and more money Good! हम इसको ऐसे वता सकते है The old woman killed her hand because she was greedy Simply क्योंकि वो लालची थी है न? Right Next चले हो How did the hand die? मुर्गी कैसे मरी? मुर्गी जो बुडिया थी उसने लालच में आके मुर्गी को मार दाला Simply we can say The old woman killed her hand herself बुडी औरत ने अपनी मुर्गी खुदी मार डाली ठीक Next Next हमारा कोशन है What was there inside the hand? मुर्गी के अंदर क्या था? कुछ भी नहीं कुछ भी नहीं था Right There was nothing inside the hand Ya there is no gold inside the hand मुर्गी के अंदर कुछ नहीं था कोई सोना नहीं था ठीक बुडी औरत की मुर्गी बाकी मुर्गों से अलग थी? नहीं Right No Old woman's hen was not different from any other hen ठीक है? उसकी मुर्गी बाकी मुर्गों से अलग नहीं थी Next पड़े What did the old woman have? बुडी औरत के पास क्या था? उसकी पास एक मुर्गी थी जु सोने का अंदा दित थी Good She had a wonderful hen The old woman had a wonderful hen Right Next How many eggs did the hen lay every day? वो मुर्गी हर रोस कितने अंदे थी? एक Good वो मुर्गी हर रोस कितने अंदे थी? वो मुर्गी हर रोस कितने अंदे थी? एक अंदे थी The hen laid one egg every day One golden egg every day ठीक है? ठीक है हमने ये कहानी पड़ी English ने पड़ी इसका अर्थ जाना Question भी जाने उसके answers भी जाने और हमें लगता है कि आपको ये कहानी समझ में आगी होगी अगर नहीं समझ में आई हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं आप इसके question answers करिए कुछ ये आपको समझ में आए तो हमसे पूछे कि ये झाली